तो आप कह रहे हैं न केवल आपके रिष्टे सुशान के फैमिली में बिगड गए थे कहीं सुशान के भी रिष्टे अपने फैमिली से बिगड गए थे क्योंकि हमारे सामने इतने वीडियोज हैं जा सब फैमिली एक साथ है वो अपने बहनों के साथ है लग रहा है बड़ा नॉर्मल लग रहा है और सुशान लुक्स लाइक ही खुश नजर आ रहा है अपने परिवार के साथ आज आप मुझे कह रही है कि वो रिलेशनशिप उतनी नॉर्मल नहीं थी जितनी लोगों को लगती है वो वीडियो देखकर तो हमें सब लगता है कि नॉर्मल रिलेशनशि लेकिन वो आते थे उनमें क्या अन्बन होती थी वो लोग एक ही दिन में बिछड जाते थे उनकी बहन मीतु जैन में चंदिगर से आने के बाद उनकी बहन मीतु सुशान की घर में रह रही थी मैंने उनके साथ कोशिश भी कि हमने साथ में एक ट्रांसेडेंटल क्यों कर रहे थी वो यह कैसा इसलेशन हुआ और फादर सिंग साथ सुशान सिंग राजपूत और उनके पिताजी के रिष्टे इन सुशान से बच्पन से काफी अच्छे नहीं थे क्योंकि उनके पिताजी ने बहुत यंग एज में छोड दिया था वो अपनी मॉम को बहु ज़रूर फिल करेगा मेरी सुशान की लाइफ में आने से पहले 2019 में सुशान हैड नॉट मैठ इस फादर फादर फाइव यह लेट मी कम टू अ क्वेस्टिन एक सवाल मैं बार बार आपसे पूछना चाहता हूं क्योंकि बार बार आ रहा है डिप्रेशन अब मुझे आज सुशान सफरिंग फ्रम डिप्रेशन क्या सुशान की तवियत इतनी खराब हो गई थी कि आपको उनके उनको इतने डॉक्टरों को मिलाना पड़ा यह कब से डिप्रेशन में चले गए क्योंकि यह सबसे जो बड़ा सवाल है क्या वाकई सुशान बाइपोलर ट्रीटमेंट के लिए इतने डॉक्टरों के पास बंबई जा रहा था क्या जरूरत थी या आप उनको कह रही थी नहीं सुशान डिप्रेश और उनको इन डॉक्टर के पास लेकर जा रही थी जबरदस्ती लेकर जा रही थी मैं ऐसा क्यों चाहूंगी अगर अभी इतने सारे अलिगेशन लगे हैं मेरे पे अगर सब मुझे इतना ही मतलब ही समझते हैं तो मेरी तो पिक्चर है सुशान के साथ हम लोग एक पिक्चर कर रहे हैं मेरे लाइफ की सबसे बड़ी पिक्चर मैं क्यों नहीं चाहूंगी कि वो सब कुछ सही हो उसमें मेरा प्यार और मेरा को स्टार दोनों साथ ही साथ कमाल हो उस फिल्म में सुशान्त को डिप्रेशन था वो इतना सिवियर एंग्जाइटी उसको शुरू में था एंग्जाइटी पैनिक अटैक्स कि वो एक साइकाइट्र से खुद मिलना चाहते थे उन्होंने ये रिक्वेस्ट की मुझे इन फैक मेरी फैमिली में ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं है मैं इतनी वेल वर्स नहीं थी उस वक्त मेंटल हेल्थ से और डिप्रेशन से और एंग्जाइटी से एक बहुत बड़ी चीज मेरे लाइफ में आई है मुझे फिर समझ में आया है पहले मुझे लेगा कि क्यों ये ठीक है चला जाएगा एक दो दिन में फिर वो इंसिस्ट किया कि उसको एक साइकाइटरिस को मिलना ही है और हम एक नहीं हम चार पांच रेप्यूटेड टॉप नौच साइकाइटरिस से मिले हैं जिनके साथ सुषांत अंडवेंड ट्रीटमेंट वो हिंदुजा हॉस्पिल में एडमिट हुआ है डिप्रेशन के लिए अंडर डॉक्टर करसी चावडा जो एक रेप्यूटेड डॉक्टर है उसके अलावा डॉक्टर परवीन दाजा चंजी भी उनकी डॉक्टर रह चु बीजा आप डॉक्टर प्रेय्टिम स्हेंट मेंगप अट भी ने डॉक्टर सोफेवा डीटिम यानुटेडी मेडम च्टार्यट या आप बास्टिर मिलने नगगा ते दव के लॉक्टर अमशन परेशन से 2013 में उन्हें मुझे बताया था कि वो एक psychiatrist से मिल चुके हैं उसके बीच में मुझे नहीं पता कि वो किन-किन से मिले होंगे या नहीं मिले होंगे लेकिन हाँ वो एक दवाई जरूर लेते थे जो बाद में उन्हें डॉक्टर करसी चावडा ने प्रिस्क्राइब की तो मैंने बुला हरे यह तो वही दवाए जो तुम लेते हो और तब मुझे समझाया कि शायद किसी psychiatrist से वो मिले भी होंगे 2013 और हरे सुशान खुद जानते थे कि उनको इस तरह की mental depression थी जी और उनकी जो मदर हैं जो who passed away जिनसे वो बहुत प्यार करते थे और in fact मुझे लगता है कि उन mental illness की शेकार थी और उने भी depression था और वो इसी कारण actually उनकी she was no more